नमस्कार साथियों, स्वागत है आपका अपने YouTube चैनल STudY One में। रीट भर्ती बीएड अभ्यर्थियों को लगा बड़ा झटका, बीएसटीसी अभ्यर्थियों के लिए अच्छी खबर, देखें पूरी जानकारी। अगर साथियों आप इसके बारे में पूरी जानकारी प्राप्त करना चाहते हैं तो इस वीडियो को शुरू से लेकर आखिर तक पूरा देखें। तो देखते हैं इसके बारे में पूरी जानकारी। जैसा कि आप देख सकते हैं, खबर आई है 9 लाख बीएड डिग्रीधारी रीट लेवल 1 से बाहर, सुप्रीम कोर्ट का फैसला, 15,500 पदों पर बीएसटीसी कैंडिडेट को मिलेगी नियुक्ति। BSTC basic school teaching certificate BEd विवाद से जुड़े केस में सुप्रीम कोर्ट ने बीएसटीसी अभ्यर्थियों और राजस्थान सरकार को बड़ी राहत दी है। कोर्ट ने राजस्थान हाईकोर्ट के आदेश को बरकरार रखा है। साथ ही कोर्ट ने बीएड डिग्रीधारियों को राहत देने से इनकार कर दिया है। इनकी संख्या करीब 9 लाख है। अब रीट लेवल 1 में बीएसटीसी अभ्यर्थियों को हक मिलेगा। इनकी संख्या करीब 7 लाख है। सुप्रीम कोर्ट के इस फैसले से 15,500 पदों पर नियुक्ति का रास्ता साफ हो गया है। लेवल 1 के लिए बीएसटीसी कैंडिडेट से ही भरे जाएंगे, जबकि बीएड कैंडिडेट को लेवल 2 में ही नियुक्ति का हक मिलेगा। तो आप देख सकते हैं लेवल 1 में जो बीएड डिग्रीधारी हैं उनको बाहर कर दिया गया है। अब 15,500 पदों पर नियुक्ति का रास्ता साफ हो गया है। राजस्थान सरकार की ओर से एएजी मनीष सिंघवी ने पक्ष रखा। एनसीटी ने बीएड अभ्यर्थियों को राहत देने की मांग को लेकर सुप्रीम कोर्ट में याचिका लगाई थी। पिछले दिनों सुप्रीम कोर्ट ने भारत सरकार की ओर से national council for teacher education को नोटिस जारी कर इस पूरे मामले पर जवाब मांगा था। नवंबर 2021 में राजस्थान हाईकोर्ट की मुख्य पीठ जोधपुर ने अहम फैसले में रीट लेवल 1 में केवल बीएसटीसी अभ्यर्थियों को ही योग्य माना था। साथ ही कोर्ट ने केस में बीएड डिग्री वाले कैंडिडेट को रीट लेवल 1 के लिए अयोग्य करार ठहराते हुए उन्हें का परीक्षा परिणाम निरस्त करने के भी आदेश दिए थे। राजस्थान हाईकोर्ट के इस आदेश से न केवल राजस्थान बल्कि देश भर के बीएसटीसी अभ्यर्थियों को बड़ी राहत मिली है। बीएड डिग्रीधारी अभ्यर्थियों को झटका लगा है। बीएड डिग्रीधारी लेवल 1 से बाहर। 26 सितंबर 2021 को हुई रीट परीक्षा के लेवल 1 में लगभग 9 लाख बीएड योग्यता रखने वाले अभ्यर्थी भी शामिल हुए थे। इसे लेकर बीएसटीसी अभ्यर्थियों ने विरोध कर दिया। मामला हाईकोर्ट में पहुंचा और दोनों पक्षों की ओर से सुनवाई की गई। हाईकोर्ट के जज अकील कुरैशी और सुदेश बंसल की खंडपीठ ने एनसीटी के नोटिफिकेशन को अव्यवहारिक बताते हुए बीएसटीसी अभ्यर्थियों को पक्ष में फैसला दिया। हाईकोर्ट के फैसले के बाद दोनों परीक्षा देने वाले करीब 9 लाख अभ्यर्थी लेवल 1 के लिए अयोग्य ठहरा दिए गए। तो आप देख सकते हैं लेवल 1 का जो नियुक्ति का रास्ता साफ हो चुका है। बीएड डिग्रीधारी को बाहर कर दिया गया, एक बड़ा झटका दिया गया है सुप्रीम कोर्ट द्वारा। तो साथियों आप देख सकते हैं ये अपडेट थी जो आपके सामने शेयर करनी थी। नेक्स्ट अपडेट के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।